आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वाई पे जो कार्ड है उसको हम एक्टिवेट कैसे करते हैं, ठीक है। वाई पे भारत का स्मार्ट कार्ड है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वाई पे एप्लीकेशन के अंदर आ चुके हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वाई पे के अंदर काफ़ी सुविधाएं आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि यहाँ पर ऐड मनी का फीचर्स है, मनी सेंड का भी लॉक है, इसको हम अनलॉक कर सकते हैं केवाईसी पूरी करने के बाद, ठीक है। बैलेंस चेक कर सकते हैं, my card और बैलेंस यहाँ पर रिचार्ज वगैरह कर सकते हैं, फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं, इंश्योरेंस भी कर सकते हैं, गिफ्ट वाउचर भी खरीद सकते हैं, गेम का रिचार्ज, शॉपिंग, पासबुक, सपोर्ट का भी फीचर्स है। तो यहाँ पर भारत का जी स्मार्ट कार्ड है, ठीक है। वाई पी भारत का स्मार्ट कार्ड है, कार्ड है जो कि चिल्ड्रन के लिए बहुत ज़्यादा यूनिक है, ठीक है। यहाँ पर कार्ड एक्टिवेट करने के लिए हमको यहाँ पर my card पर क्लिक करना है। My card पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये डिटेल्स आ जाएगी। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं जो मेरी केवाईसी है, इस केवाईसी में मैं यहाँ पर दो लाख रुपए तक स्पेंड कर सकता हूँ। पचास रुपये मेरा यहाँ पर ऐड है, ठीक है। अब यहाँ पर कार्ड एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर दोस्तों एक्टिवेट कार्ड पर क्लिक करना है। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन है set transaction set transaction limit, आपको इस पर क्लिक करके अपनी ट्रांजैक्शन लिमिट को सेट करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने एटीएम विड्रॉ सेट किया है दस हज़ार रुपये, पोस्ट विड्रॉ दस हज़ार रुपये और ई कॉम विड्रॉ दस हज़ार रुपये, ठीक है। एक बात मैं आपको क्लियर बता दूं कि यहाँ पर जो जो वाई पे कार्ड है ना, ये एक प्रीपेड कार्ड है, लेकिन इसमें एटीएम का भी फीचर्स अवेलेबल है और टीनेजर्स के लिए बहुत ही अच्छा कार्ड माना जाता है, ठीक है। अगर आपकी एज कम है, आपके बच्चों के लिए ये कार्ड चाहिए तो ये काफ़ी बेनिफिट वाला कार्ड है। तो चलिए अब हम आपको बताएंगे वाई कार्ड को हम कैसे एक्टिवेट करते हैं, ठीक है। तो वाई कार्ड को आपको पहले तो क्या करना है, ऑर्डर कर लेना है। इसका थोड़ा बहुत चार्ज है वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। और जब आपका कार्ड घर पर आ जाए फिर आपको इसी ऐप के अंदर आना है। ऐप के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा my card पे। तो आप यहाँ पर my card पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा एक्टिवेट कार्ड, इस पर क्लिक करें। दो प्रकार के ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। पहला है क्यू स्कैन, पहला है किट का नंबर डाल करके, फिर है और क्यूआर कोड स्कैन करके। अगर आपके पास में वाई कार्ड जो आपके पास रिसीव होता है उसमें क्यूआर कोड डल के आया है अगर, तो आप क्यूआर कोड को यहाँ पर स्कैन करेंगे, आपका कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। अगर आपको जो है क्यूआर कोड नहीं मिला है तो यहाँ पर एंटर your kit number, ठीक है, तो यहाँ पर किट नंबर आप डालेंगे तो भी कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। अब किट नंबर आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको बता दूँ। देखो आपको अपना कार्ड रिसीव हो, हो जाए फिर उसके बाद में आपको कार्ड को बैक करना है। बैक करें, जहाँ पर सीवीवी नंबर लिखा रहता है, ठीक है, वहीं पर किट नंबर लिखा होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर किट नंबर डाल दूंगा। सिक्योरिटी पर्पस के लिए मैं यहाँ पर हाइड कर रहा हूँ थोड़ा सा वीडियो को, ठीक है।
यहाँ पर मैंने किट नंबर एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद यहाँ पर हम सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही दोस्तों यहाँ पर देखो क्या रिस्पॉन्स आता है, थोड़ी देर वेट करना है, ठीक है। आपके सामने ही यहाँ पर मैं वाई पे जो कार्ड है वो एक्टिवेट कर रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर ये कार्ड आपके घर पर डिलीवर हो जाता है तो बहुत ही बेस्ट अच्छा कार्ड, देखो कार्ड एक्टिवेट हो गया, नोटिफिकेशन आया तो हमारा कार्ड जो है ना वो एक्टिवेट हो गया। अब कार्ड एक्टिवेट होने के बाद जब आपका कार्ड एक्टिवेट हो जाए उसके बाद कुछ टाइम बाद आपको फिर से यहाँ पर my card पे आना है। My card पे आने के बाद यहाँ पर जो कार्ड आप, आपने एक्टिवेट किया वो कार्ड यहाँ पर शो कर दिया जाएगा एंड यहाँ पर किट नंबर भी आपका शो कर दिया जाएगा। फेशियल कार्ड हमारे पास में है। अब आप दोस्तों अगर आपका फेशियल कार्ड गुम हो जाता है तो आप यहाँ पर फिजिकल कार्ड, जो आप फेशियल कार्ड गुम हो गया तो यहाँ पर जो आपको यह वर्चुअल कार्ड मिला है इसके अंदर आप इससे भी काम चला सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कार्ड एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पर सिक्योरिटी पिन को है यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर देखो पिन है, पिन आपको चेंज करना, करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर पिन बना लेते हैं, ठीक है फ्रेंड। पिन बनाने के लिए यहाँ पर प्लीज़ इंटर पिन नंबर डालना है, please enter expiry date M M Y Y आपके कार्ड की डालनी होगी। तो चलिए हम यहाँ पर अपना पिन बना लेते हैं, ठीक है, पीसीएल कार्ड के लिए। पिन को सेट करने के बाद यहाँ पर सेट पिन पे क्लिक कर देना, ये प्रोसेसिंग लेगा। प्रोसेसिंग यहाँ पर चल रहा है, थोड़ी देर यहाँ पर वेट करना है, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पर हमारा पिन सेट सक्सेसफुल हो चुका है। बैक आना है, बैक आने के बाद यहाँ पर देखो अगर आप इसको ब्लॉक करोगे कार्ड को तो यहाँ से ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कंट्रोल्स पेमेंट्स पे क्लिक करके आपका पेमेंट कंट्रोल कर सकते हो। ऑनलाइन पेमेंट्स को आप यहाँ पर अनलॉक करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पर आपको कार्ड के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर सब कुछ एक्टिवेट करना पड़ेगा। पिन तो हमने सेट कर लिया, यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको भी यहाँ पर अनलॉक कर देंगे और एटीएम विड्रॉवल का फीचर ये भी हम अनलॉक कर देंगे। अगर आप एटीएम विड्रॉवल बंद करना चाहो तो बंद कर सकते हो, अगर आप अनलॉक करोगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो एटीएम विड्रॉवल ये भी सक्सेसफुल है, ऑनलाइन पेमेंट भी सक्सेसफुल है, ठीक है। अगर मैं कार्ड ब्लॉक करना चाहूँ तो यहाँ से मैं कार्ड ब्लॉक कर सकता हूँ। यहाँ पर बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद अब हमारा जो वाई कार्ड है वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर हो गया है एक्टिवेट। अब आप इसको यूज कर सकते हो कहीं भी, किसी भी टाइम, एनी टाइम, एनीवेयर। अपने बच्चों को कार्ड दे करके आप जो है ना कार्ड को घर बैठे मैनेज कर सकते हो। वाई कार्ड एक बहुत ही बेस्ट प्रकार का भारत का स्मार्ट कार्ड है जो कि प्रीपेड कार्ड है, प्लेटिनम की तरफ से मिलता है। तो भाइयों इस कार्ड के बारे में आपका क्या कहना है मुझे कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।